हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है फूड किचन लैब में। और इस ठंड के मौसम में सर्दी खांसी से बचने के लिए मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही आसान सा घरेलू उपाय। तो इसके लिए हम लोग बनाएंगे adrak की कैंडी। सुनकर ही थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा, बट ये कैंडी खाने में बहुत ही अच्छी है। बच्चों हो या बड़ों, सभी को ये कैंडी बहुत ही पसंद आती है। तो इस कैंडी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले लेंगे हम लोग adrak. तो यहाँ पे मैंने 100 ग्राम adrak लिया हुआ है। तो सबसे पहले adrak को हम लोग छोटे-छोटे पार्ट्स में तोड़ लेते हैं ताकि adrak को छीलने में हमको कोई भी परेशानी ना हो। तो इस तरीके से मैंने इसको छोटे-छोटे पार्ट्स में काट दिया है। अब एक चाकू की हेल्प से हम लोग adrak को छील लेंगे। तो जिस तरीके से मैंने एक adrak को छीला, इसी तरीके से हम लोग बाकी को भी छील के धो लेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप आता है adrak को छोटे-छोटे पीसेस में काटना। तो यहाँ पे adrak को हम लोग छोटे-छोटे पीसेस में काटेंगे। और आप सभी तो जानते ही होंगे कि adrak सर्दी खांसी में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो सबसा, सबसे फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स हम लोग लेंगे adrak. तो बाकी के भी adrak मैंने इसी तरीके से फाइन चॉप कर लिए हैं। अब इसको डालेंगे हम लोग एक छोटी मिक्सी के जार में ताकि इसको हम लोग आसानी से पीस सकें। और adrak, अगर आपको लगता है कि adrak नहीं पिस रहा तो एक या दो चम्मच हम लोग पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। बट ध्यान में रखिएगा जो पेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ इसका होना चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से हाथ से के से छू के मैं आपको बता रही हूँ। अब इस पेस्ट को हम लोग डाल देंगे एक कढ़ाई में और गैस की फ्लेम को कर देते हैं हम लोग ऑन। तो यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे हम लोग थोड़ा सा adrak को भुनेंगे। तो आप देख रहे हैं कि adrak का जो पानी है वो पूरी तरीके से सूख चुका है। तो अब हम लोग कर देते हैं गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो और इसमें डाल देते हैं हम लोग गुड़। मैंने यहाँ पे 100 ग्राम adrak लिया था तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे 200 ग्राम मैंने गुड़ लिया है। गुड़ भी जो होता है सर्दी खांसी में बहुत ही फ़ायदा करता है। यहाँ पे इसको हम लोग मिक्स कर देते हैं। इसमें गुड़ की जगह आप लोग चीनी का इस्तेमाल मत करिएगा कि चीनी से टेस्ट तो आपका मीठा आ जाएगा बट वो उतना फ़ायदा नहीं करेगी। देखिए गुड़ थोड़ी देर में ही पूरा मेल्ट हो गया है। तो इस तरीके से बिल्कुल धीमी आंच में हम लोग इसको बीच-बीच में चलाते हुए गुड़ को पूरी तरीके से मेल्ट कर लेंगे। और अब इसके बाद हम लोग इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट्स भी डालेंगे जो कि इस कैंडी को और भी ज़्यादा टेस्टी बना देगी। तो चलिए वो इंग्रेडिएंट्स हम लोग ऐड कर देते हैं इसमें। सबसे पहले हम लोग इसमें डालेंगे काला नमक। यहाँ आधा चम्मच के आसपास मैं काला नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर।
लगभग वन फोर्थ चम्मच हमने हल्दी पाउडर का इस्तेमाल किया। जो हल्दी होता है बहुत ही अच्छा एंटीसेप्टिक है और वो भी हमारे सर्दी खांसी में बहुत ही ज़्यादा रिलीफ देता है। और इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च। काली मिर्च भी हम लोग लगभग वन फोर्थ स्पून ही इसमें हम लोग ऐड करेंगे। और सबसे आखिरी में हम लोग इसमें डालेंगे बिल्कुल थोड़ी से अमाउंट में दालचीनी। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि जो भी हम लोग ने इस कैंडी में चीज़ें यूज़ की हैं वो आसानी से घर में ईज़िली अवेलेबल हो जाती हैं। तो इन्हीं सब का इस्तेमाल करके हम लोग कैंडी बनाएंगे जो कि बहुत टेस्टी है और बहुत ही हेल्दी भी है। और सबसे आखिरी में इसमें एक चीज़ और हम लोग डालेंगे, वो है घी। तो घी भी इसमें थोड़ा सा हम लोग डालेंगे। घी भी सर्दी खांसी में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अब इन सारी चीज़ों को हम लोग आपस में अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसको हम लोग देते हैं पकने के लिए रख देते हैं। बिल्कुल धीमी आंच में हम लोग इसको पकाएंगे और कब तक इसको पकाना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो आप लोगों ने देखा कि पहले ये सारी चीज़ें कितनी गाढ़ी लग रही थी, जैसे जैसे ये पक रहा है वैसे वैसे थोड़ा सा लिक्विडी टेक्सचर इसका होता जा रहा है। तो इसको अब हम लोग थोड़ी देर और पकने देंगे और जब ये साइड से पैन को छोड़ने लगेगा उस स्टेज में हम लोग इसको गैस की फ्लेम को हम लोग ऑफ कर देंगे और फिर उसको हम लोग सेट कर लेंगे। तो ये देखिए लगभग अब ये पूरा पक चुका है। साइड जो आप देख रहे हैं इसकी वो भी इसने छोड़ दिया है। तो हम लोग अब गैस की फ्लेम को कर देते हैं ऑफ। अब ये थाली में एक बटर पेपर लिया है और बटर पेपर में हमने घी लगा दिया है और उसमें हम स्पून की सहायता से इसकी छोटी-छोटी सी कैंडी वो हम लोग इसमें गिराते जाएंगे। तो आप देख रहे हैं कितनी आसानी से गिर रहा है। चाहे तो ये जब ठंडा हो जाए तो आप इसको हाथ से भी बना सकते हैं, चाहे तो आप इसको बटर पेपर में भी इस तरीके से गिरा सकते हैं। तो इसके बाद हम लोग इसको कर लेंगे कम्प्लीटली ठंडा ताकि ये इसमें से आराम से निकल जाए। तो ये देखिए ये मेरी ginger candy बन के तैयार है। तो देखा कितनी आसानी से ये हमारी ginger candy बन के तैयार हो गई है और इसको आप आराम से बाहर स्टोर कर सकते हैं, ये आपकी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो इस ठंड में इस ginger candy को बना के रख लीजिए और रोज़ खाइए। इस ठंड में आपको बिल्कुल भी सर्दी खांसी बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगी। तो आपको ये ginger candy की रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक के लिए bye bye and take care.